हमारे इतिहास के पन्नों में कितने ही सामराज्यों के उत्थान और पतन की घटनाएं तथा वीर गाथाएं अंकित हैं जिनके साक्षी रहे हैं अतीत के दस्तावेज ये दुर्ग, महल, समाधियां, छत्रियां अपने अवशेशों में अतीत को संजोए हुए कौन थे वे लोग? कैसा था उस समय का जीवन? यह जानने के लिए आई ये पल्टें अतीत के पन्नों को पंद्रवी शताब्दी का समय भारत में अनेक छोटे बड़े राज्ये थे उन में से एक था मेवाड मेवाड जो उस समय राजपूताना के एक प्रमुख राज्ये के रूप में उभरा था यह वह काल था जब भारत में मुगलों का शासन बढ़ता चला जा रहा था अनेक राज्ये मुगलों की अधिनता स्विकार कर चुके थे इधर उत्तर भारत में राजपूत एक प्रमुख शक्ती थे मेवाड पर सिसोदिया वंश के राजपूतों का शासन था जिनका मुगलों के साथ बराबर विरूद बना रहता था मेवाड के इतियास के पन्नों को पल्टें तो एक प्रमुख शूर वीर का नाम उभरता है यह नाम है महराना प्रताप का महराना प्रताप शौर के प्रतीक मात्र भूमी पर मर मिटने वाले स्वतंत्रता के पुजारी वीर प्रताप की शौरे गाथाओं से अरावली की घाटी आज भी गूंज रही है सिर दे ना दे धरा आबड़ पनरी जीवाद ना सिर दे ना दे धरा सोही राण परताप भूमहारा मेवाडी शिरिदार नीला ओडारा अश्वार राणा सुने तो जाए जे रे मारा मेवाडी शिरिदार नीला ओडारा अश्वार राणा मेवाण के दो प्रमुक के लिए हैं कुम्भलगर और चित्तोडगर पंद्रवी और सोलवी शताब्दी में मेवाण के राणा कुम्भा और राणा सांगा ने मेवाण की कीर्ती को शिखर तक पहुचाया उन्ही के वन्षज महाराणा प्रताप का जन्म 9 मई 1540 को कुम्भलगर के किले में हुआ कि यहीं इसी स्थान पर कुम्भलगर के तत्कालीन महाराणा उदय सिंग और महाराणी जैवंती वाई का पुत्र प्रताप मेवाण का उत्तरा धिकारी प्रजा का दुलारा भीलों की देखरेक में पला बड़ा जिसे प्यार से वे कूका कहते थे मेवाण का भावी महाराणा वनवासियों के साथ बेहत प्रसंद रहता देश प्रेम की ज्वाला उसके हृदय में सदा प्रज्वलित रहती जो उसे अपने पूर्वजों से विरासत में मिली थी मेवाण सदा से ही मुगलों की आँख की किरकरी रहा और युद्ध पोते रहा मेवाण का राजनीतिक महत्व तो था ही साथ ही वह गंगा भूमी के व्यापार मार्ग को पश्चमी तट से जोड़ता था अतह मेवाण को अपने अधीन करना मुगल शासकों के लिए ज़रूरी हो गया था मध्यकालीन भारत का इतिहास देखें तो पाएंगे कि उस काल में महत्वा कांक्शी मुगल समराट अकबर का सामराज्य लगभग पूरे भारत में छा चुका था अनेक राजपूस सरदार यहां तक के राणा प्रताप के कुछ परिजन भी अकबर की अधीनता स्वीकार कर चुके थे और परिणाम स्वरूप उन्हें मिले थे उँची ओहदे उँची पद्वियां और जागीरें पर राणा प्रताप अकबर जैसी महा पराक्रमी सम्राट की सामने नहीं जुके कहा जाता है कि 28 फरवरी सन 1572 को होली के दिन प्रताप का गोगुंदा के किले में राज्या भिशेक हुआ जब प्रताप का राज्या भिशेक हुआ तब उन्हें न कोई राज्धानी मिली न साधनों का जरिया वे बहुत कम साधनों से ही मुगल सम्राट से जूजते रहे प्रताप ने हर संकट को चुनौती समझा और इस से उनके संकल्प और अधिक मजबूत होते गए अकबर ने राणा प्रताप को यह समझाने के लिए के वहें उनकी अधिनता स्विकार कर ले अनेक दूत भेजे पर राणा स्वाभी मानी थे देश भक थे वे नहीं माने उनका राजसी वैभव छूट गया किन्तु कठिन से कठिन परिस्थितियों में भी राणा प्रताप ने अकबर की अधिनता को स्विकार नहीं किया जैसी उनकी पैनी तलवार थी वैसा ही चौकन्ना था राणा प्रताप का प्रिये घुडा चे तक यदि नेवार की भौगोलिक स्थिति को देखें तो पाएंगे कि इसका अधिकांश भाग पत्रीला और पहाडी है आसपास जंगल है और जन जातियों की बस्तियां है राणा प्रताप ने जन जातियों के रण बाकुरों को अपने साथ लिया और युद्ध की तैयारियां करते रहें अट्ठारो जून सन 1576 इस्वी को अकबर की सेना और महराना प्रताप के बीच इतिहास प्रसिद्ध हल्दी घाटी का युद्ध गुआ एक ओर राजा मान सिंग के नित्रत में अकबर की विशाल सेना थी कहा जाता है इस सेना में दस हजार घुड सवार थे और हजारों बैदल सिपाही थे दूसरी ओर राणा प्रताप की सेना में केवल 3000 घुड सवार और मुठी भर सैनिक थे मगर ये सैनिक मात्र भूमी पर मर मिटने वाले रण बाकुरे थे यही वे विश्व प्रसिद्ध हल्दी घाटी है जहां से होकर प्रताप की सेनाओं ने इस घाटी को पार करके उस पार खमनोर के समीब खड़ी मुगल सेनाओं से संगर्ष किया था इस घाटी की विशेष्टा ये है कि इस घाटी के जो मिट्टी है उसका रंग पीलापन लिये हुए है इसलिए हल्दी के समान रंग वाली मिट्टी का होने के कारण इसको हल्दी घाटी कहा जाता है यह बहुत ह लिए तंग दर्रहा है जिसमें से होकर प्रताब की सेनाओं ने आगे बढ़कर के मुगलों की शेनाओं का विरूद किया था यह रक्ततलाई है। रक्ततलाई का अर्थ है जहां पर खून की तलाई भर गई थी। खून का तालाब बन गया था। आपको विदित है कि इस और हल्दी गाती है। हल्दी गाती का जो मुह है वो लग बग यहां से डेड़ किलो मेटर दूर है। इसी तरफ बाई और मुगलों की सेनाओं का पड़ाव था ये जिस ओर आप अभी ये बंबूल के पेड़ है इन पेड़ों के पीछे उस जमाने में केवल सीधा मेदान था और उस मेदान की जो सीमा है वो आगे बनास नदी से मिलती है जो मुगलों की सेनाओं थी वो उस बनास नदी के किनारे से इस प्रदेश से इस भाग से बढ़ती बढ़ती इस स्थान तक आई थी मुगलों की सेनाओं हल्दी गाटी के मुँ तक पहुँची थी प्रताप की सेनाओं ने उनको खदेड़ते खदेड़ते लगवग डेड़ किलो मिटर तक यहां ले आए यही वैस्थान है जहांपर मुगल सेना के सेनापती मान सिंग के हाती पर प्रताप ने अपने घोडे पर चलांग लगाई थी और यही वैस्थान है जहांपर चेटक का पिछला पेर हाती की सून में बंडी तलवार के कारण कट गया था यही वैस्थान है जहांपर हकीम खांसूर ने प्रताप को सला दी थी कि वो पीछे लोड जाए क्योंकि उसके प्रान संकट में थे यही वे स्थान है जहाँ पर इसके साथ चलने वाले वीरों ने अपना बलिदान दिया था जालामान ने अपने सर पर छत्र रख करके यह कहना प्रारम किया कि महाराना परताब मैं हूँ और इस प्रकार भेंकर अंतिम युद्ध की परनिती है वो यहाँ पर खून की सरिता के रूप में हुई थी यहाँ पर एग वीर विशेश का भी मैं नाम लेना चाहूँगा वीर वर पुञजा जिसके साथी लोग इन पहाडियों के अंदर पीछे की और की पहाडियों के अंदर थे उन्होंने पीछे से पत्थर बरसाने प्रारम किये थे और यहाँ पर एक वीर जो की इस और इस चत्री की तरफ में इशारा कर रहा हूँ यह राम सिंग तमर की है जो ग्वालेर का महराजा था और वो भी इस लड़ाई में अपने पुत्रों के साथ मोजूद था यहाँ पर अब लड़ता हुआ मारा गया और यह वह मध्य स्थल था जहाँ पर भहिंकर युद्ध हुआ यहाँ पर लाशें पढ़ गई और चारों और से घमासान होने लगा हल्दी घाटी का युद्ध एक दिन में ही समाप्त हो गया राणा प्रताप के हाथ से गोगुंदा का किला और कुम्भल गळ निकल गया लेकिन प्रताप का मस्तक नहीं जुका हल्दी घाटी युद्ध समाप्त हो जाने पर भी महरणा प्रताप का संगर्ष जीवन भर चलता रहा पराजित हो जाने पर भी अरावली की घाटी गुझ उठी प्रताप की कीर्ती और पराक्रम की गाथा से प्रताप की यशोगाथा नेवार तक ही सीमित नहीं रही बल्कि समूचे देश में फैल गई हल दी घाटी रंगी खुन सुनालो बहियो जाए चमकी मेवाडी तलवार बैग्या खुनारा पर नाल राणा सुनता जा जोजे सुनता जा जोजे मेवाडी राणा सुनता जा जोजे मा मेवाडी शिरदार नील भोडारा असवार राणा सुनता जोजे राणा ने जंगल में शरण ली हल्दी घाटी युद्ध के पश्चात राणा प्रताप के सामने समस्या थी के राजधानी कहां ले जाएं उदैपूर से 16 किलो मीटर दूर एक स्थान था चावंड चावंड एक ऐसा स्थान था जहां पहुँचने के लिए लंबा पहाडी रास्ता पार करना पड़ता था यहां पानी की भी सुविधा थी यहीं उन्होंने अपनी नई राजधानी बनाई और शासन व्यवस्था मजबूत की राणा प्रताप ने भामा शाह और भील सरदारों के साथ मिलकर धन और जनशक्ती संगठित की राणा प्रताप ने छापा मार युद्ध जारी रखा सन 1589 के बाद राणा पर मुगलों का दबाव कुछ कम हुआ क्योंकि अकबर का ध्यान अब पूर्वी भारत के विद्रोह और उत्तर पश्चमी सीमावर्ती गतिविधियों पर था राणा ने अवसर का लाब उठा कर चितोड और मांडल गड़ को छोड अपने राज्य का एक प्रमुख हिस्सा वापस हासिल कर लिया और मेवाड फिर से स्वतंत्र हो गया ऐसा माना जाता है कि मेवाड के सिंग राणा प्रताप शेर का शिकार करते हुए गहरी चोट खाकर घायल हो गए और 19 जन्वरी सन 1597 को चावंड में ही महराणा प्रताप ने अपना शरीर त्याग दिया महराणा प्रताप ने ऐसे उची आदर्शों को स्थापित किया जो देश और काल की सीमा से परे मात्र भूमी प्रेम और स्वाभी मान को नरंतर प्रेड़ना देता रहा है और देता रहेगा जामाई एडा पूत जन जैडा राण परताप अकबर शूत ओज के है जान शिराण शाब ओ महारा मेवाडी सिरदार लिल घोडे राशवार राणा सुनता जाए जोजे मेवाडी सिरदार लिल घोडे राशवार राणा सुनता जाए जोजे सुनता जाए जोजी मेवाडी राणा सुनता जाए जोजे मेवाडी सिरदार राणा सुनता जाए जाए झाल झाल